नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं वृषभ लग्न में सूर्य के बारहों भाव में फल को लेकर के। कल हमारी बातचीत मेष लग्न में सूर्य के बारहों भाव में किस प्रकार का वो फल दे रहे हैं इसको लेकर के हुई थी। कुछ दर्शकों ने कुछ बहुत ही श्रेष्ठ मांग रखी, जिसका सम्मान करते हुए मैं बता देता हूं कि एक दर्शक ने मांग रखी कि आप साथ ही साथ रत्नों के बारे में भी बताते चलिए कि किस लग्न में ग्रह सूर्य हैं या किसी बाकी के ग्रहों के बारे में भी कि उनका रत्न किस अवस्था में धारण करना है, तो यह स्वीकार्य है, मैं उसके बारे में बता दूंगा। कुछ दर्शकों ने मांग की है कि नैसर्गिक मैत्री और तात्कालिक मैत्री के बारे में जो मैं बात कह रहा हूं उसे भी बृहत रूप से समझाते चलिए। प्रिय दर्शकों, इसके लिए पंचधा मैत्री चक्र के नाम से एक कार्यक्रम बना करके मैं बता चुका हूं पूर्व में ही। अगर जो नए दर्शक हैं जो उस कार्यक्रम को नहीं देखे हुए हैं उनके लिए उस वीडियो की लिंक मैं शेयर कर दूंगा, आप जा करके उस वीडियो को देख लीजिए। यहां पर कई सारे दर्शकों से एक बात मुझे समझ में आई कि कई ऐसे दर्शक हैं जो ज्योतिष को सीख रहे हैं और समझ रहे हैं, तो अब बताने में और आनंद है। मुझे लगा कि केवल वो दर्शक देख रहे हैं जो अपनी janmkundali से केवल मिलाना चाहते हैं, तो बाकी जो लोग सीख रहे हैं उनके लिए एक फायदा तो अवश्य हो जाएगा कि अगर बात सूर्य की आएगी तो वो एक नजर में देख करके सूर्य के बारे में बता देंगे कि ये सूर्य किस प्रकार का प्रभाव दे रहे हैं। तो दो मिनट का समय दीजिए, मैं मेष लग्न के बारे में एक दो छोटी सी बात जो रत्नों को लेकर के, क्योंकि अगर वो आज वृषभ लग्न में रत्न के बारे में बताया और कल नहीं बताया तो उन लोगों के मन में ये बात मेष लग्न के लिए नहीं समझ सकेंगे। बात कल मेष लग्न की हुई थी। मेष लग्न में सूर्य सर्वाधिक कारक ग्रह होते हैं क्योंकि वो पंचमेश होते हैं। अब आपको बता दूं कि कुंडली में यदि लग्न में सूर्य बैठे हो, पंचम नवम में हो, तो बड़ी सरलता से आप सूर्य का रत्न धारण करा सकते हैं। परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सूर्य अगर जिस भी घर में बैठे हैं, यानी कि लग्ने लग्न में बैठे हैं, नवम में बैठे हैं, तो किस अवस्था में है, जिसके घर में वो बैठे हैं उनके साथ, उन ग्रहों के साथ संबंध कैसा है, समभावस्थ हैं, अतिमित्र हैं या समभावस्थ होकर के बैठे हैं। तो इस बात का आपको ख्याल रख लेना है। इसके बाद आपको ख्याल रख लेना है कि वो किस प्रकार का प्रभाव दे रहे हैं। जैसे सामने बैठा जातक जिसकी आप कुंडली का अध्ययन कर रहे हैं, मान लीजिए उस व्यक्ति की कुंडली में लग्न में सूर्य बैठा है, बैठे हैं और सूर्य का रत्न आप उनको धारण कराने जा रहे हैं। सूर्य लग्न में होने के कारण, मेष लग्न होने के कारण जातक थोड़ा गुस्सैल और जिद्दी प्रभाव, जिद्दी स्वभाव का होगा। सूर्य लग्न में है तो जातक के क्रोध में वृद्धि पहले से होगी। अब अगर मान लीजिए कि जातक के जो सूर्य हैं वो परमोच्च अवस्था में बैठे हुए हैं, परम बलवान हैं और हमने ऊपर से माणिक्य और पहना दिया, तो वो जातक को अत्यधिक क्रोधी बना देंगे, क्योंकि वो तत्व शरीर में बढ़ जाएगा। तो बढ़ने की अवस्था में वो एनर्जी है, क्रोध क्या है, एनर्जी है, तो वो जातक के शरीर में बड़ी मात्रा में आने लगेगी। हाँ, उस अवस्था में जातक के पंचम भाव में विकास अवश्य हो जाएगा, लेकिन हो सकता है क्रोध के कारण जातक अपनी वाणी, बुद्धि, विद्या सबको के होते हुए भी अपना अहित कर बैठे। अतः उस अवस्था में यह देख लेना है कि रत्न की आवश्यकता कितनी है, ग्रह अगर वृद्धावस्था में है तो उसे रत्न देकर के हम उसका लाभ ले सकते हैं। परमोच्च है लेकिन दो अंश पर बैठा है, एक अंश पर बैठा है, उसके प्रभाव की आवश्यकता इसलिए पड़ रही है कि जातक थोड़ा सा और ज्यादा एनर्जी लेवल उसका बढ़ जाए और कार्यक्षेत्र में उसकी एनर्जी की आवश्यकता पड़ रही है, तब आप उस जातक को रत्न पहना सकते हैं। पंचम भाव में सूर्य अपने घर में बैठे हैं, मूल त्रिकोणस्थ हैं, क्योंकि पंचम घर उन्हीं का है, और वहां पर अगर मूल त्रिकोणस्थ होकर के बैठे यानी कि अंश मूल त्रिकोण वाला है, तो उस अवस्था में भी अगर जरूरत हो तो रत्न धारण कराइए, नहीं है तो सूर्य की आराधना की बात उनसे कहिए। नवम में बैठे हैं तो भी रत्न इसी अवस्था में, क्योंकि यहां पर गुरु का घर होगा और उस अवस्था में यह विचार करके कि किस तरह की स्थिति में है, इनके अंश कितने हैं। रत्न धारण में एक बात आपको सदैव याद रखनी है, या रत्न धारण कराने में, कि ग्रहों की डिग्री अवश्य देखिए, नहीं तो रत्न धारण आप कराएंगे सामने वाले को नुकसान हो जाएगा। हो सकता है वो आपको कुछ न कहे, हो सकता है अगर आप ज्योतिषी बन रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखिए, हो सकता है तत्क्षण वो आपको कुछ न कहे, वो छोड़ दे आपको, दूसरे किसी ज्योतिषी के पास चला जाए, लेकिन इससे आप ज्योतिष के क्षेत्र में सफल नहीं हो सकेंगे। सो रत्न धारण में यह सदैव याद रखिए कि रत्न धारण जरूरी नहीं है कि हर क्षण। कई लोग मांग भी, मैं, मैं अपने ज्योतिषीय जीवन की बात आपको बताता हूं, कई लोग बहुत बड़ी मात्रा में मांग करते हैं कि कोई ना कोई रत्न बता दीजिए, लेकिन अगर मुझे नहीं दिखाई पड़ता तो मैं सीधा कह देता हूं जरूरत ही नहीं है, आप कहीं और से जाके मांग लीजिए, मैं नहीं बता सकता। मैं जानता हूं कि कल को वो नुकसान करेगा रत्न और वो फिर मेरे पास भागे भागे आएंगे। रत्न तभी पहनाएं जब जरूरत हो। तो इस लग्न में यहां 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 अगर सूर्य है तो रत्न आप धारण करा सकते हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करें, मान लीजिए चंद्रमा के घर में बैठे हैं तो भी आप रत्न के बारे में विचार कर सकते हैं। पुनः कहूंगा, रत्न के मामले में ग्रह के अंश को अवश्य देखिएगा कि उसको रत्न की आवश्यकता है अथवा नहीं। अब चूंकि हम लोग क्या कर रहे हैं कि सूर्य के बारे में मीन राशि पर्यंत तक जानने का प्रयत्न कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है कि हम लोगों को सूर्य के बारे में जुबानी याद हो जाएगा, क्योंकि ये याद रखिएगा कि सूर्य यश है, सूर्य मान है, सूर्य सम्मान है, सूर्य आत्मा है, सूर्य पिता है, सूर्य हड्डियों का कारक है और सूर्य समाज में सब कुछ दिलाने वाला ग्रह है। ज्योतिष का ये मूल सिद्धांत, ये सूत्र याद रखिएगा कि कुंडली के आठ ग्रह खराब हों, आठ ग्रह खराब अथवा कमजोर अवस्था में हो, लेकिन कुंडली में सूर्य उच्च के हो रहे हों, सूर्य बलाबल के साथ हो, तो जातक के बाकी ग्रहों के बल को वो सूर्य अकेले पूरा कर लेंगे। अब सवाल उठता है कि क्या यह संभव है? बिल्कुल संभव है, क्योंकि वो ग्रहों के राजा हैं और राजा यानी वो अग्नि तत्व, कर्म प्रधान विश्व रची राखा, ये कर्म प्रधान विश्व है और सूर्य मंगल के जैसे, सूर्य कहीं ज्यादा अग्नि तत्व हैं, ज्यादा प्रबल हैं और वो पराक्रम के दायक हैं। तो सीधी सी बात है कि अगर वो तत्व ज्यादा हो जाएगा तो जातक हो सकता है असफल रहता हो, लेकिन पराक्रम तो करेगा।
तो सूर्य अगर बली हो कुंडली में तो सब कुछ ये दे देते हैं। अब आ जाते हैं वृषभ लग्न में। सबसे पहले जब आप वृषभ लग्न की बात कर रहे हैं तो ये जान लीजिए कि ये भूमि तत्व है, स्थिर है। वृषभ राशि स्थिर राशि है, भूमि तत्व की राशि है, सम राशि है। अब यहां पर अगर आपकी कुंडली में या किसी जातक की कुंडली में सूर्य बैठे हों तो ये जान लीजिए कि शुक्र का घर है। शुक्र और सूर्य आपस में नैसर्गिक मित्र नहीं हैं। अब हमें यह देख लेना है कि शुक्र किस अवस्था में बैठे हुए हैं, शुक्र और सूर्य की दोनों की स्थिति क्या बन रही है, दोनों का संबंध janmkundali में किस प्रकार का बन रहा है। अगर मित्र समभावस्थ होकर के यहां पर सूर्य बैठे हैं तब तो जातक के लिए यह ठीक रहेगा। हालांकि ये सर्वश्रेष्ठ लाभ यहां नहीं देंगे क्योंकि इस लग्न में ये सर्वाधिक कारक ग्रह नहीं है, लेकिन इसके बावजूद चूंकि ये ग्रहों के राजा हैं अतः हर लग्न में इनका प्रभाव लगभग लगभग देखने को मिलेगा, श्रेष्ठ ही मिलेगा। अब सवाल उठता है कि जब ये कारक नहीं है तब कैसे रिजल्ट देंगे? तो जरा सोचिए कि क्या हर जातक का पिता नहीं होगा? हर जातक के अंदर आत्मा नहीं होगी? हर जातक क्या जन्म के साथ बाल लेकर के माथे पर पैदा नहीं लेगा? शरीर में हड्डी लेकर के पैदा नहीं लेगा? लेगा। अब ये अलग मुद्दा है कि वो तत्व, वो सूर्य रूपी अग्नि तत्व इस लग्न में, इस चार्ट में किस अवस्था में है, किस तरह का फल दे रहा है। हो सकता है वो कमजोर हो तो ये सारी चीजें जो मैंने गिनाई वो कमजोर होगी, जातक का आत्मा कमजोर होगा, आत्मविश्वास उसका कमजोर होगा, पिता हो भी तो पिता उसको वो सुख न देते हो, पिता के साथ संबंध खराब रहता हो, इतना ही अंतर आएगा। क्योंकि सूर्य का मूल जो काम है, हर ग्रह का जो मूल स्वभाव है, जो मूल स्वरूप है, वो हर लग्न में हर अवस्था में उसी प्रकार का होने वाला है। तो हम तुरंत आगे बढ़ जाते हैं। वृषभ लग्न में यदि लग्न में सूर्य बैठे हों तो ये भूमि तत्व का लग्न है। यहां पर अगर सूर्य हो तो स्थिर रहेंगे, जातक को सफलता दिलाने वाले रहेंगे। अगर शुक्र के साथ इनकी स्थिति समभावस्थ बनती हो उस अवस्था में ये जातक को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन अगर ये सूर्य लग्न में है और अति शत्रु होकर के बैठे हैं, शत्रु होकर के बैठे हैं, अति शत्रु नहीं, शत्रु होकर के बैठे हैं, क्योंकि बाकी की अवस्थाओं में ये शुक्र के अति शत्रु नहीं शत्रु बनेंगे, तो शत्रु होकर के अगर बैठे हैं तो उस अवस्था में ये नुकसान पहुंचाने लगेंगे। जातक धीर होगा, गंभीर होगा, क्योंकि वृषभ लग्न का है, मूल उसका स्वभाव मेहनती है, लेकिन इसके बावजूद लग्नगत सूर्य उसको क्रोध बहुत ज्यादा दिलाने लगेंगे, उसके स्वभाव में चिड़चिड़ापन आ जाएगा, जिस सम्मान का वो हकदार है उसे वो प्राप्त नहीं होने देंगे। यहां बैठे सूर्य जातक के पिता के साथ संबंध खराब खराब करा सकते हैं। कृशकाय, दुबला पतला, क्योंकि वृषभ लग्न के लोग न बहुत मोटे न पतले, हृष्ट पुष्ट मध्यम होते हैं, लेकिन ये सूर्य कृशकाय बना देंगे, लेकिन तब जब वो कमजोर हो। अब यहां पर सवाल उठता है कि क्या इनका रत्न धारण करना चाहिए, तो मैं कहूंगा नहीं। इस अवस्था में अगर सूर्य लग्न में बैठे हैं, रत्न धारण न करिए, सूर्य की आराधना सबसे बेहतर फायदेमंद होगी, क्योंकि यहां पर बैठे सूर्य आंखों में समस्या भी खड़ी करते हैं। तो मान लिया जाए कि इस तत्व को हमने बढ़ा दिया, हो सकता है जातक के नेत्र में समस्या खड़ी कर दें।
अब हम आ जाते हैं द्वितीय भाव में। द्वितीय भाव धन का भाव है, वृषभ लग्न की बात चल रही है, बुध का घर है, इस लग्न में बुध कारक होते हैं। अब वो धनेश हैं और साथ ही साथ इस कुंडली में पंचमेश भी हैं। बुध की स्थिति सूर्य के साथ कैसी बन रही है ये तो आप सभी जानते हैं कि शुक्र, बुध और सूर्य लगभग आगे पीछे ही रहते हैं, क्योंकि इनकी जो गति है वो एक जैसी है। सूर्य बुध तो लगभग लगभग साथ रहते हैं, शुक्र भी आगे पीछे ही रहते हैं। तो बुध की क्या स्थिति है ये आपको देख लेनी है। ये वायु तत्व की राशि है, मिथुन राशि जो है ये वायु तत्व की राशि है। वायु तत्व में अग्नि आकर के कमजोर नहीं पड़ेगा, क्योंकि सूर्य कोई सामान्य अग्नि नहीं है। कमजोर कब पड़ेगा? जब सूर्य का तत्व कमजोर हो, सूर्य वृद्धावस्था में हो, सूर्य बालावस्था में हो, उस अवस्था में वो तत्व कमजोर पड़ सकता है। तब आपको यदि आपकी कुंडली में द्वितीय भाव में बैठे सूर्य आपको धन से संबंधित, पिता के सुखों से संबंधित, पैतृक धन से संबंधित, आपकी वाणी से संबंधित, आपके दाहिने नेत्र से संबंधित स्त्री है तो बाही बाईं नेत्र से संबंधित अगर समस्या खड़ी कर रहे हैं, पिता के क्षेत्र में, पिता जिस क्षेत्र में है वहां अगर उनको दिक्कत आ रही है, या आपकी पैतृक संपत्ति में कोई समस्या उत्पन्न हो रही है, तो उस अवस्था में आप सूर्य को बलि बनाने के लिए सूर्य की आराधना करिए। यहां भी रत्न मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि यहां बैठे सूर्य अष्टम को देख रहे हैं और रत्न धारण कराने की अवस्था में कई बार कुछ हड्डियों में दर्द वगैरह की शिकायत या कुछ समस्या भी शुरू हो जाती है। सो कुंडली का द्वितीय भाव मारक नहीं यहां पर है। यहां पर मारक अगर देखा जाए तो वृषभ लग्न में यहां पर अगर ध्यान से आप देखें तो गुरु अष्टमेश सप्तम स्थान मंगल का घर हो जाता है। यहां पर मारक तो खैर मैं कहता ही नहीं, मारक भाव होते हैं। कई लोग कहते हैं मारक ग्रह होते हैं, ग्रह नहीं, मारक भाव ये ये ये। और आठवें से आठवां होने के कारण कुंडली का तृतीय भाव भी अकारक अथवा मारक ये भाव बन जाता है। अकारक ग्रह यहां के होते हैं। अब यहां पर अगर आपकी कुंडली में द्वितीय भाव में सूर्य बैठे हैं तो उनका रत्न धारण मत कीजिएगा, आप उसकी जगह सूर्य की आराधना कीजिएगा, पिता का सम्मान कीजिएगा, फिर आपके सूर्य पैतृक संपत्ति से संबंधित लाभ अगर ये कमजोर हो रहे होंगे तब भी आपको ये सब कुछ दे देंगे। अब वहीं कुंडली के पराक्रम स्थान, सीधी सी बात है कि इस लग्न में चंद्रमा भी कारक नहीं है, लेकिन यहां पर अगर सूर्य आ जाते हैं, चंद्रमा के घर में आ जाते हैं और अति मित्र हो जाते हैं, या यहां पर बैठ करके ये बलि हो जाते हैं, तो उस अवस्था में आप सूर्य का लाभ ले सकते हैं। आप उस अवस्था में सूर्य का श्रेष्ठ लाभ ले सकते हैं। हो सकता है जातक के छोटे भाई को इसका परम लाभ न भी मिल पा रहा हो, या जातक का छोटा भाई अगर कमजोर अवस्था में हो तो जातक से लाभ लेगा और जातक से लाभ लेकर के सफलता हासिल करेगा। हमेशा याद रखिएगा कि यह भाव इसलिए कुंडली में अति महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यह भाग्य के सामने आता है और यहां बैठा प्रत्येक ग्रह भाग्य से संबंध बना लेता है और जहां ग्रह बैठते हैं उससे ज्यादा प्रभावी वहां होते हैं जहां वो दृष्टि डालते हैं। तो सीधी सी बात है, भाग्य भाव के साथ सूर्य का जब जब संबंध बनेगा। अब यहां जरा गौर करिए, ये किसका घर है?
तो शनि का घर है। आप एक लाइन में कह देंगे कि शनि उनके अति शत्रु हैं, अतः वो शनि के घर को खराब कर देंगे, कभी नहीं। कोई भी ग्रह किसी भाव को खराब नहीं करेगा। कब तक? पहले ये देखिए कि वो किस अवस्था में है। अगर वो समभावस्थ है तो ना अच्छा ना बुरा, बीचों बीच रखेगा। शनि और सूर्य भी आपस में शत्रु अति शत्रु सदैव नहीं होंगे, समभावस्थ भी हो जाते हैं तात्कालिक मैत्री में। तात्कालिक मैत्री में वो समभावस्थ हो जाते हैं। तो ये आपको देख लेना होगा। अगर यहां पर बैठे सूर्य इस घर को देख रहे हैं तो सीधा सीधा नुकसान नहीं करेंगे, इसको याद रखिएगा। अगर वो कमजोर पड़ रहे हों, अगर वो शनि के साथ या शनि से उनका संबंध अति शत्रु वाला बन रहा हो, तब जाकर के, हालांकि ये बैठे किसके घर में हैं, चंद्रमा के घर में, तो अति शत्रु वाली स्थिति नहीं आने वाली है। लेकिन चंद्रमा शनि के साथ कहां है, शनि की दृष्टि किस तरह से सूर्य पर पड़ रही है, माफ करिएगा मैं सूर्य की बात कर रहा हूं, किस तरह की पड़ रही है, ये देख करके ही ये तय करिए कि ये भाग्य भाव को नुकसान पहुंचाएंगे अथवा नहीं। आम परिस्थितियों में ये भाग्य को नुकसान नहीं वरन भाग्य को बल देंगे। अब हम आ जाते हैं कुंडली के चतुर्थ स्थान में। ये मां का घर है और आज आपको एक बात बता देता हूं कि ये सुख का घर है। नौकर चाकर का भी यहां से विचार कर सकते हैं, कुंडली में यहां से यहां से नौकर चाकर का भी आप विचार कर सकते हैं, लेकिन कलह का भी विचार यहीं से होता है। और इसीलिए इस लग्न में एक केंद्र के मालिक होने के बावजूद सूर्य को अकारक कहा जाएगा, ये कारक नहीं है, क्योंकि कुंडली का ये जो पंचम चतुर्थ स्थान है, यहां पर सूर्य कलह की भी कई बार स्थिति उत्पन्न करेंगे, क्योंकि इस लग्न में वो कारक नहीं है। अपने घर में होने के बावजूद यहां पर कलह की स्थिति, लेकिन वो कलह की स्थिति उस तरह की नहीं होगी जिस तरह मान लिया जाए कि इस कुंडली में ये सूर्य यहां पर बैठे हैं, यानी बुध के घर में बैठे हैं, और बुध बुध जाकर के अगले घर, सीधी सी बात है बुध के साथ समभावस्थ स्थिति ही आ पाती है, क्योंकि यहां और यहां हो, लेकिन बुध साथ में बैठ जाए तो शत्रु हो जाएंगे। शत्रु होने की अवस्था में जातक के घर में कलह शुरू हो जाएगी, धन संपदा को लेकर के और अचल संपत्ति को लेकर के मां के साथ बैर विरोध सब समस्या खड़ा शुरू कर देगा। यह पिता का कारक है, लेकिन मां के साथ समस्या शुरू करा देगा। अब सवाल उठता है कि क्या इस घर में बैठे सूर्य का हम रत्न धारण करें? जरूर कर सकते हैं। अगर आपको यह लगता है कि यह सूर्य जातक को सरकारी नौकरी में फायदा दिला रहा है, क्योंकि इस घर में सूर्य दिग्बली होते हैं, यह है उनके पुत्र का घर, लेकिन यहां वो दिग्बली होते हैं। अगर इस अवस्था में सूर्य का अंश कम है और सूर्य अधिक लाभ आपको पहुंचा रहे हैं, तब आप सूर्य का यहां रत्न धारण कर सकते हैं। अन्यथा ज्यादा फायदा पुनः कहूंगा कि सूर्य को अर्घ दे करके, सूर्य की आराधना करके और अपनी दिनचर्या को ठीक करके आप सूर्य से लाभ ले सकते हैं। अब हम आ जाते हैं कुंडली के पंचम स्थान में। पंचम स्थान में सूर्य आने के बाद कहां का फल देंगे? तो सीधी सी बात है कि केंद्र का फल देंगे, चतुर्थ भाव का फल देंगे। आकर के बैठ गए पंचम स्थान में, इस लग्न में वो कारक नहीं, लेकिन जिसके घर में बैठे हैं वो कारक का घर है।
अब बुध या तो यहां हो या यहां हो, दोनों ही अवस्थाओं में समभावस्थ यहां पर सूर्य रहेंगे। ये सूर्य वृषभ लग्न के जातक के लिए फायदेमंद सिद्ध होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में, पढ़ाई के क्षेत्र में उसको प्रारंभिक शिक्षा वगैरह ठीक मिल जाएगी। लेकिन पुनः ध्यान रखिएगा कि ये वो सूत्र चाहे मेष लग्न की कुंडली हो या मीन लग्न की, हर लग्न में लागू होगा कि यहां बैठे सूर्य संतान में समस्या खड़ी करेंगे, यहां बैठे सूर्य संतान में विघ्न उत्पन्न करेंगे, संतान में देरी होगी, प्रथम संतति बहुत विलंबित उत्पन्न होती है। तो यहां बैठे ये सूर्य काम करेंगे ही करेंगे, इस बात को आप मान के चलिए। अब वही सूर्य आ गए कुंडली के षष्ठम स्थान में। अब जरा गौर करिए, इस लग्न में ये कारक नहीं, लेकिन लग्नेश के घर में आके बैठे हैं, नीच के घर में आकर के बैठे हैं। और कहां बैठे हैं? तो कुंडली के षष्ठम स्थान में। षष्ठम स्थान दुह स्थान है, दुह स्थान में नीच के होने के चलते नीच भंग हुआ और नीच भंग राजयोग बन जाएगा ये। तो यहां बैठे सूर्य आपको शत्रुहंता बना देंगे, यहां बैठे सूर्य आपको लाभ दिलाएंगे, यहां बैठे सूर्य अगर आपका धन कोर्ट कचहरी में खर्च कराते भी हैं तो वो आपको सदैव जीत दिलाने के लिए होगा। लेकिन यहां अंशों का ध्यान आपको रखना है और हमेशा याद रखना है कि यहां सूर्य नीच के अगर हैं तो मात्र कितने अंश तक? 10 अंश तक। 10 अंश तक ही तुला राशि में नीच के और 10 अंश तक ही मेष राशि में उच्च के ये होंगे। इस बात का आपको ख्याल रख लेना है। तो अगर तुला राशि में यहां ये नीच के होंगे तो नीच के होंगे तो 10 अंश से ऊपर हैं तो नीचत्व तो भंग पहले ही हो गया, क्योंकि वो नीच के रहे नहीं, निर्मल हो गए। नीच के घर में कहे जाएंगे, नीच के नहीं। तो इस सूर्य का रत्न आप नहीं पहन सकते हैं, इस सूर्य की आराधना आप करिए। हर भाव में आराधना से कोई नुकसान नहीं हो सकती है। कई बार लोगों ने यहां तक मुझे बता दिया कि किसी पंडित जी ने कहा है कि आपको पूजा पाठ से भी नुकसान हो रहा है। अब ये तो भयंकर स्थिति है कि पूजा पाठ से भी क्या किसी को नुकसान हो सकता है? तो शायद नहीं। तो यहां बैठे सूर्य अगर नीच के घर में है, उनका नीच भंग हो जाएगा और उस अवस्था में आपको बहुत ही अच्छा लाभ देने वाले हैं। अब वही सूर्य आ जाते हैं कुंडली के सप्तम स्थान में। मंगल यहां पर सप्तम स्थान के मालिक हो गए। इस जातक की जो पत्नी का स्वभाव होगा वो थोड़ा चिड़चिड़ा होगा, अथवा इस जातिका के पति का स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ा होगा। मंगल सूर्य के मित्र हैं। अगर ये सूर्य मंगल के साथ अच्छा संबंध रखते हैं तो अतिमित्र अवस्था में हो जाएंगे। अब अगर ये अतिमित्र अवस्था में होकर के लग्न को अगर देख रहे हैं तो दाम्पत्य जीवन को हर हाल में खराब तो नहीं करेंगे, लेकिन ये ध्यान रखना होगा कि यहां पर बैठे इस सूर्य को अगर गुरु की दृष्टि पड़ती हो, शुभ ग्रह की दृष्टि पड़ती हो, तो दाम्पत्य खराब नहीं होगा या बहुत मामूली अंतर दाम्पत्य जीवन में आएगा। हो सकता है पत्नी चिड़चिड़ा हो, स्वभाव थोड़ा उनका कठोर हो, लेकिन ये पत्नी सरकारी नौकरी करने वाली होगी, ये पत्नी पति को लाभ देने वाली होगी, किसी ना किसी तरह से पति को सपोर्ट करने वाली होगी। लेकिन अगर यहां बैठे सूर्य पीड़ित हो जाएं, शनि की दृष्टि, शनि का साथ अथवा राहु के का साथ मिल जाए, तो उस अवस्था में पुनः ये दाम्पत्य को कमजोर करेंगे। दाम्पत्य तोड़ तो नहीं देंगे, यहां पूरी तरह दाम्पत्य छिन्न भिन्न नहीं वो करेंगे, लेकिन दाम्पत्य जीवन में मधुरता नहीं आने देंगे। यहां तेज इतना डाल देंगे कि दाम्पत्य जीवन में मधुरता उत्पन्न नहीं होगी। अब वही सूर्य आ जाते हैं कुंडली के अष्टम स्थान में, आध्यात्म का घर है, घर सारे वही हैं, प्रभाव सारा वही है, बस बदलना इतना ही है कि इस लग्न में गुरु कारक नहीं है, सर्वथा अकारक हैं। अब अकारक गुरु के घर में सूर्य भी आ जाते हैं। गुरु के साथ अगर सूर्य का संबंध यहां ठीक है, यानी कि समभावस्थ होकर के ये सूर्य बैठे हैं, मित्र भावस्थ होकर के बैठे हैं, तो फिर आपको डरने की जरूरत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं। इस लग्न में ये रिजल्ट करेंगे। इनका रत्न तो आप बिल्कुल नहीं पहन सकते, लेकिन ये फायदा, फायदा देने वाले हैं, आपको बुद्धिमान बना देंगे। आपके पास एक एक्स्ट्रा ज्ञान, छठी इंद्रिय आपकी पूर्णतः जागृत हो जाएगी। अचल संपत्ति जो कि पैतृक है, अगर किसी तरह से उसमें समस्या आ भी जाए तो शत प्रतिशत आपको प्राप्त होगी। इस बात को नोट करके रखिए। तो यहां बैठे सूर्य द्वितीय भाव को देखेंगे, आपकी वाणी में वो तेज उत्पन्न करेंगे, कमजोरी नहीं लाएंगे, तब जब वो पीड़ित ना हो। अगर वो पीड़ित हो जाते हैं, अब जरा फिर पुनः समझाऊंगा कि इस लग्न में पहले तो ये कारक नहीं है, ऊपर से अगर ये पीड़ित होते हैं तो नुकसान पहुंचाएंगे, क्योंकि बाकी जैसे मेष लग्न की बात हो रही थी तो मेष लग्न में सर्वथा वो कारक थे। अब उस अवस्था में अगर वो पीड़ित भी होते हैं तो बहुत मामूली नुकसान करेंगे, क्योंकि उनका दबदबा है, उनका बलाबल है। लेकिन इस लग्न में उनका दबदबा नहीं है, उनका क्षेत्र इस लग्न में सर्वथा नहीं बनता, क्योंकि ये शुक्र का घर है, ये दैत्य गुरु हैं। तो उस अवस्था में ये सूर्य अगर मित्र अवस्था में है, यानी कि गुरु के घर में बैठे हैं, अतिमित्र होकर के बैठे हैं, अथवा यहां पर बैठे सूर्य किसी पापग्रह से दृष्ट नहीं है, तो आपके लिए फायदेमंद। लेकिन अगर पापग्रह से दृष्ट हो गए, सूर्य के गुरु के साथ समभावस्थ हो गए, तो आपको नुकसान हो सकता है, आपके हड्डियों में दर्द वगैरह की शिकायत हो सकती है, आपको रोग हो सकता है, पेट से संबंधित समस्या आपको हो सकती है, पिता के साथ लगातार मतभेद, अचल संपत्ति जो पैतृक है उसको लेकर के आपको लड़ना पड़ सकता है, समस्या हो सकती है, उसको नुकसान हो सकता है। जो अचल संपत्ति आपको प्राप्त होने वाली थी वो हाथ में आते आते निकल सकती है, ऐसा होगा। अब यही सूर्य भाग्य भाव में आ जाते हैं तो क्या होगा? तो भाग्य भाव किसका घर है? तो बेटे का घर है। इस लग्न में शनि सर्वथा कारक है। अब वो शनि मान लीजिए कि यहां बैठे हों, तब तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि वो शनि सस महापुरुष योग लगा रहे हैं और सूर्य से उनका समभावस्थ हो जाएगा, शत्रु नहीं, समभावस्थ। और यहां बैठे सूर्य भाग्य भाव को देखेंगे, अतः वृषभ लग्न में पुत्र के घर में होकर के भी वो फायदेमंद सिद्ध होंगे, नुकसानदेह नहीं। याद रखिएगा कि यहां बैठ करके वो फायदा देंगे, आपके भाग्य की वृद्धि करेंगे, आपको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। हां, वो चूंकि समभावस्थ होंगे, उनका इतना निर्णायक, उनके पास क्षमता नहीं होगी कि आपको सब कुछ वो दे सकें। लेकिन अब आप देखिए कि आपके जो सूर्य हैं वो कितने अंश पर हैं। आपके जो सूर्य यहां बैठे हैं, मकर राशि में बैठे हैं और शनि के साथ उनके संबंध सत-, अति शत्रु का नहीं बन रहा है, तो उस अवस्था में आपको इतना देख लेना है कि वो किस अवस्था में है, उनकी डिग्री कितनी है। एक से लेकर के वो, चूंकि मकर राशि कौन सी राशि है, तो सम राशि है, तो एक से लेकर के छह अंश तक ये मृत अवस्था में रहेंगे, छह से लेकर के बारह अंश तक वृद्ध अवस्था में रहेंगे, बारह से लेकर के अठारह अंश तक ये युवावस्था में रहेंगे, अठारह से लेकर के चौबीस तक कुमार अवस्था में और चौबीस से लेकर के तीस तक ये बाल अवस्था में होंगे। तो आपको देख लेना है कि इनका अंश कितना है, ये किस प्रकार का आपको लाभ दे रहे हैं। अब अगर लाभ दे रहे हैं तो आप परिस्थितियों को देखते हुए चाहें तो रत्न धारण कर सकते हैं, रत्न से नुकसान नहीं है, क्योंकि भाग्य भाव में बैठा कोई भी ग्रह तब तक नुकसान नहीं पहुंचाएगा जब तक बिल्कुल विपरीत परिस्थिति ना हो। अगर नहीं है तो फिर भी इस सूर्य के अधिकाधिक लाभ के लिए आप सूर्य की आराधना करिए। सूर्योदय के बाद तक कभी मत सोइए, क्योंकि यहां बैठे सूर्य आपके पराक्रम को देख रहे हैं तो आपके भाग्य की ये निरंतर वृद्धि करते रहेंगे आपके पराक्रम से, क्योंकि यहां पर वो कारक होते हैं। यहां और यहां याद रखिएगा कि चाहे भाव कोई भी हो, लग्न कोई, आ, कोई भी लग्नेश हो, लेकिन यहां और यहां ये ग्रह कारक होते हैं। इस बात का आपको सदैव ख्याल रखना है। अब यही सूर्य कुंडली के दसम स्थान में आ जाए तो सीधी सी बात है कि दसम भाव में अगर हो और दसम भाव में बैठे सूर्य चूंकि दिग्बली हो जाते हैं, अब बैठे तो अपने पुत्र के घर में बैठे हैं, शनि के साथ अगर संबंध ठीक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन शनि के साथ संबंध खराब हुआ तब फिर अगर आप सरकारी नौकरी में चले गए हैं अपने प्रयत्नों से, क्योंकि आप वृषभ लग्न के हैं, तो सीधी सी बात है मेहनती बहुत ज्यादा होंगे। तो अब अगर आप गवर्नमेंट जॉब में चले गए हैं तो आपका जो भी बॉस बनेगा वो सदैव आपके साथ मतभेद की स्थिति बनाएगा। प्राइवेट नौकरी में है तो वहां भी मतभेद होता रहेगा, बेहतर करने के बावजूद आपको क्रेडिट नहीं मिलेगी। मैं ये तब बता रहा हूं जब ये अति शत्रु हो जाए, मैं ये तब बता रहा हूं जब राहु के साथ हो जाए। लेकिन अगर यहां बैठे सूर्य कमजोर नहीं है, समभावस्थ हैं, या गुरु की दृष्टि पड़ रही है, या बुध साथ में बैठे हुए हैं, क्योंकि यहां बुधादित्य बन जाएगा और बुध यहां सर्वाधिक कारक हैं, ग्रह हैं, वो केंद्र त्रिकोण राजयोग बना देंगे, तो उस अवस्था में आपको यह बुधादित्य योग जबरदस्त लाभ देगा, सरकारी नौकरी दे देगा, आपको नौकरी में बहुत जल्दी प्रोन्नति प्राप्त होती रहेगी। जो भी आपका बॉस होगा सदैव उसके साथ अच्छे मन आपके तालमेल होंगे। अगर किसी कारणवश खराब भी होता है तो आपका बॉस आपका सपोर्ट करने वाला होगा।
इस सूर्य को रत्न की तो आवश्यकता नहीं, चाहे तो दें, पूजा पाठ करके आप रत्न के से ज्यादा लाभ ले सकते हैं। प्रायः प्रयत्न ये कीजिए कि अगर लग्नेश का वो ग्रह जिसकी हम बात कर रहे हैं मित्र ना हो तो रत्न से बचने में ही भलाई है। मेरी बात, इस बात को सदैव याद रखिएगा कि अगर वो ग्रह लग्नेश का मित्र नहीं है तो उसका रत्न न ही धारण करें। अब बात करते हैं गुरु के घर में एकादश स्थान की। यहां पर अगर सूर्य आकर के आपकी कुंडली में बैठे हुए हैं और गुरु के साथ अच्छी स्थिति बन रही है, उस अवस्था में यहां पर गुरु से वो शत्रु तो होंगे नहीं, समभावस्थ हो जाएंगे। अगर संबंध ठीक न बैठता हो तो, तो उस अवस्था में समभावस्थ हो जाएंगे। लेकिन यहां बैठे सूर्य, आय के लिए मैंने कल ही बताया था, जीवन पर्यंत आपको पैसे की कमी नहीं होने देंगे। क्योंकि मीन राशि जल तत्व की राशि है, द्विस्वाभाविक राशि है, तो हो सकता है कभी-कभी आपको ऐसा महसूस हो कि धन आते आते रुक गया है, धन आ रहा है, बातचीत सारी हो गई, शाम तक तय था कि पैसा आएगा, शाम को पता चला कि नहीं आज नहीं कल मिल पाएगा, कल पता चला परसों मिल पाएगा, यानी उसमें परेशानी आपको उत्पन्न होगी। क्यों होगी? क्योंकि इस भाव में बैठे सूर्य, अब यही थोड़ा सा समय और मेरे पास होता, अब इतना कितना इसको बृहत करूं कि यहां पर यह बताना चाहिए था मुझे कि इस राशि में बैठने से भी उनका प्रभाव बदल रहा है, क्योंकि मीन राशि द्विस्वाभाविक राशि है, जल तत्व की राशि है, सूर्य अग्नि है, अग्नि जल तत्व में आकर के जितना उनके अंदर उबाल होना चाहिए था, जितना प्रभाव होना चाहिए था, वो प्रभाव नहीं दे पाएंगे। है वो गुरु के घर में अति मित्र हैं, लेकिन वो तत्व उस तत्व से जुड़ करके उतना लाभ नहीं दे पाएगा। तो इस अवस्था में इस तत्व को बली करने के लिए, यानी गुरु को बलवान करने के लिए आप इच्छा रखते हो तो सूर्य, माफ करिएगा, सूर्य को बलवान करने के लिए, सूर्य को बलवान करने के लिए अगर आप इच्छा रखते हो तो गुरु और सूर्य का संबंध देख लीजिए और जरूरत महसूस करें तो रत्न धारण करें, अन्यथा यहां भी सूर्य को बलवान सूर्य की आराधना करके करिए। अब आ जाते हैं कुंडली के बारहवें भाव में, अग्नि तत्व की राशि है, मंगल की राशि है, यहां सूर्य उच्च के होते हैं और अगर उच्च के हैं तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। उच्च के हों और कहीं मंगल के साथ उनका संबंध भी अच्छा हो जाए तो उस अवस्था में तो फिर ये सूर्य आपको बारहवें भाव में होकर के भी सबसे बढ़िया रिजल्ट देंगे। ये आपको बिल्कुल सोचने की जरूरत नहीं है कि बारहवें भाव में सूर्य नुकसान पहुंचाएंगे। हां, थोड़ी नेत्र में समस्या आपको आ सकती है, आंखों से संबंधित समस्या आपको हो सकता है हो जाए। ये समस्या तब ज्यादा और जब पापग्रह दृष्टि डाल दें, अन्यथा ये कम से कम हो। यहां बैठे सूर्य आपको सदैव कोर्ट कचहरी मुकदमा, जहां लड़ें वहां जीत आपकी, हर जगह सम्मान मान प्रतिष्ठा और समाज में आपके द्वारा ऐसा कार्य किया जाएगा, धार्मिक कार्य, जिसके चलते आपका नाम रहेगा अथवा नाम लिया जाएगा। तो यहां बैठे सूर्य बढ़िया फल देंगे। अब सवाल उठता है कि बारहवें भाव में बैठे सूर्य नुकसान भी कर सकते हैं, कुछ नुकसान कर सकते हैं अगर ये पीड़ित हो जाएं, मंगल के साथ समभावस्थ हो जाएं, शनि की दृष्टि पड़ने लगे, राहु साथ होकर के ग्रहण लगा दे, तब थोड़ी बदनामी आपकी हो जाएगी। बेहतर करने के बावजूद क्रेडिट नहीं मिलेगा, मन आपका अशांत रहेगा, आलस्य की स्थिति आपके में उत्पन्न हो जाएगी।
आप चाह करके भी जितना बृहत आप कर सकते हैं वो नहीं कर पाएंगे मेष राशि में होने के बावजूद, पीड़ित होने पर, क्योंकि इस जगह में आकर के सूर्य का बल ही नहीं बढ़ा है, वरन उनके तत्व में भी वृद्धि हो गई है, क्योंकि वो राशि भी उसी तत्व की है। अग्नि में अग्नि अगर डाल दी जाए तो अग्नि बहुत तेज हो जाएगी। तो तत्व वाली जो बात मैंने बताई थी उसे जरा देखते चलिएगा, क्योंकि बहुत लंबा होने के कारण मैं कई बार वो छोड़, छोड़ते चला जाता हूं। तो जरा तत्व को जोड़ लीजिएगा कि उस तत्व में जब वो ग्रह पहुंचेगा तो बहुत प्रज्वलित हो जाएगा और बड़ा तेज रिजल्ट वो कर देगा। तो यहां पर बैठ करके अगर पीड़ित नहीं है तो आपका सूर्य बहुत बढ़िया आपको लाभ दे रहा है। तो आशा करता हूं कि वृषभ लग्न में बारहों भाव में मैंने सूर्य के बारे में बताया। पुनः कह देता हूं कि मेरा यह मत रहेगा कि वृषभ लग्न के अगर आप हैं तो सूर्य का रत्न ना ही धारण करें, उसके जगह ज्यादा फायदेमंद आपको होगा सूर्य की पूजा करना, सूर्य की आराधना करना, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए, सूर्य को नियमित अर्घ दीजिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, उससे आपके सूर्य बलवान रहेंगे। तो यही करना आपके लिए श्रेष्ठ होगा। आज के लिए बस इतना ही। कल मिथुन लग्न में सूर्य का प्रभाव, चूंकि गुरु, शुक्र और शनि, मैं तीन दिन हस्तरेखा का कार्य बता रहा था, कार्य, कार्यक्रम चला रहा था, लेकिन चूंकि ये कार्यक्रम बहुत बृहत है, अतः आप सबों से क्षमा मांगते हुए हस्तरेखा का जो कार्यक्रम है मैं वो दो दिन कर रहा हूं, शुक्रवार और शनिवार। बाकी के दिन चूंकि इस कार्यक्रम को बहुत लंबा लेकर के चलना है, आज सोचा था कि बहुत बृहत करके बता दूं, लेकिन मुझे लगता है कि अभी ये कार्यक्रम लगभग तीस मिनट के आसपास जा रहा है, तो बहुत लंबा ये पहले ही हो गया। तो आज के लिए बस इतना ही। कल भी मिथुन लग्न के जातकों के लिए बताऊंगा सूर्य का प्रभाव, तो देखने के लिए तैयार रहिए। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।